तूने कहा था तुझसे मिलने कोई किल लो आओगी तू ना आई वादा किया था सया पन के बदरिया तू छाओगी तू ना चाहिए मेरे प्यासे में ना कर से तू नकी ना घर से कैसे भी ती हो कैसे भी ती ये रात सुहानी तू सुन ये कहानी अरे अपनी जुबान से हाँ अपनी जुबान से तेरे नेना है ये तीर कमान से हाँ हाँ — हे तWorks चाही नेना बाईमान से हो तेर कमान से हो लेकिन नेना है ऊ फिर कीवाली है की काल फिर आना नहीं फिर जाना तू अपनी जुबान से आण अब यह तो अब आते हैं कि अ अधिया आधि झाल मारे आधिक तुर्णा पही जाने जी आधिक पहुत है यह तो यह तो यह संभाणी भीया बारे श्रवन जैसो आज जी आप संडीला से पता रहे हैं आपकी दोरा, ये 2001 मुद्राओं का अशीर राद परदत हुआ है, भईया को बहुत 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 धन्यवाद है, आईए गीप को सुनिये का आप लोग, सुने अच्य के माता, शीतला का दरबार है, तो येक मैं पहला गीए, तो मा के चर्णों मही गा रही हूँ, ये पहला स्रद्धासुमान, माता के चर्णों मही समर्पित है, तो सुने आप लोग, सुनिये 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 शेरा वाली मैया पहाडों वाली जो सर्व शक्तिमान है जो सर्व शक्तिमान है तो मा के चर्णों में ही स्वर्ग विद्यमान है पहली पुंदी कह दी कि मा के चर्णों में ही स्वर्ग विद्यमान है पन्दा जी एक को सुने आँ वो शेरा वाली मैया पहाडों वाली जो सर्व शक्तिमान है मा के चरणों में ही स्वर के विद्यमान है माता शताची अपने सारे नेत्रों से रोई और जब माता रोई तो क्या हुआ क्या हुआ कि रोई माता जगत की विधाता रोई माता जो जगत की विधाता तो खुशी हर इंसान है देखें माता रोई तो हर इंसान सुखी हो गया क्यों हो गया? क्योंकि माता के नेत्रों से तो जो आसू गिरे उन आसूं से धर्ती पर हर्याली आई साक सब्जी पैदा हुई तो सारा संसार खुश हो गया मा रो रहे हैं और संसार खुश हो रहा है इसलिए तो रोई माता जो जगत की विधाता तो खुशी ही हर इंसान है मा के रोने से ही बच्चों की मुस्कार है गीत को पहले समझ लेना इसलिए रोई माता जो जगत की विधाता तो खुशी हर इंसान है के मा के रोने से ही बच्चों की मुस्कार है मां के रोने से इसे सवर्ग विद्यमान है, मां के रोने से बच्चों की मुस्तान है अगली बार देखें आप कि एक चोटी सी विटिया है तुशां की जैसवाल वा अच्छा ये तुशां की जैसवाल ये विटिया की तरफ से पचास मतराएं परदत हो रही है मातारानी से सुखी जुवन की आमना है, बहुत बहुत धन्यवाद है, धन्यवाद है वागया क्या? अर भूखे को अन और प्यासे को पानी अर भूखे को अन और प्यासे को पानी देते ओ धर दानी है भूखे को अन और प्यासे को पानी जैहो बाबा बर्फानी देखें माता जी भी और पिता जी भी है तो भूखे को अन और प्यासे को पानी तो देते ओ धर दानी है एक कथाने मिली आप पंडा जी एक बार माता राने की सखियों को बहुत जोड़ से प्यास लगी लेकिन गने जंगल में पानी कोई साधर नहीं मिला और जब नहीं मिला तो माता ने अपने सर को काटा और सर काटने के बाद रक्त की तीन धाराएं निकली तो एक सहीली के मुख में जा रही है और तीसरी स्वें जो कटा हुआ सालहात में लिए उसमें जा रही है तो कहा गया अए रक्द को पीती कहीं खुद है पिलाती तो रक्द को पीती कहीं खुद है पिलाती तो बन ताली महा लानी है तो मेरे कह रही हूँ क्या एक कानी और मिल लई है एक बार माता गौरा की सखियों ने बाबा भोले नास से थोड़ा से उपहास करना चाहा एक मजा करना चाहा और मजा करने के लिए उन्होंने माता पारवती को बुलाया उनकी सखियों ने और सखियों ने माता का पारवती को काट के उनके सरीर का भोजर बना के भोले नाथ को परोज दिया भोले नाथ को परोज दिया और भोले बाबा खा भी रहे हैं खिरे बूसरी ऑफ कहतानक मिल जाता है कि एक बार मातारानी को महुत जोर मह झोभी तो भॉले नाथ नेका का अगर कोई भॉजन की सामगरी नहीं मिल लई है तो एक काम करो तुम हमे झालो मातारानी ने भॉले नाथ झाल या और जब खा लिया तो हूँआ है अरे कहीं खा रही स्वयम खिलाती तो कहीं खा रही स्वयम खिलाती अरे धूमावती भवानी एक जम हो गया उनका बाबा भोले नाथ उनके छित्रों से धुआ बनके निगल गई माता का नाम पढ़ा गया माता धूमावती इसलिए कहीं खिलाती कहीं खा रही स्वयम खिलाती धूमावती भवानी तो कहां वो महरावाली वो महरावाली बन गई है खपरवाली महरावाली बन गई है खपरवाली और नीचे लेटे भगवान है जब माता का क्रोध शांत नहीं हो रहा है तो भोले नाथ लेड गए और जब लेड गए तो महरावाली बन गई है कपरवाली तो नीचे लेटे भगवान है अरे मा के खाने में ही बच्चों का कल्यावन है मा के जनों में स्वर की वित्यमान है मा के रोने से बच्चों की मुस्कान है अब मा के खाने से बच्चों का कल्यावन है नीचे लेटे भगवान है तो मा के खाने में ही बच्चों का कल्यावन है मा के खाने में ही बच्चों का कल्यावन है आए एक बात और चुनिएगा तो काली बनी जब सीता तो करती अगरी बात देखें आप काली बनी जब सीता तो करती रागण का संहार है महारावण जिसको भगवार राम नहीं माल पा रहे है माताकाली का रूद्धारण किया माताजानकी ने और उस रावण का पज़ कर दिया तो तो अरे रोई का मोदा नारी स्वर्ण के अरे बन गए पूश्प हजान है का मोदा नारी रो रही है तो उसके रोने से सोने के कमल बन रहे है तासुों से सोने के कमल बन रहे है लेकन आप दूसरी बोड़ देखें अरे मगर द्रौपदी के हसने से मगर द्रौपदी के हसने से नश्ट हुआ परिवाद तो यहाँ अरे बन कर काली वो बन कर काली असुरों को मिटाने वाली वो करती रख्दपान है तर करती रख्दपान है तो मा के हसने से ही बच्चों का सम्मान है तो बन कर काली असुरों को मिटाने वाली वो करती रख्दपान है असुरों को मिटाने वाली तो आन्तिव असुरों का सम्माने अन्तिव टुकला प्रस्तुद कर रही हूं आदर्रपन्दा जी, सुने आप सुने मा के चरमों मेश्वर की विद्दिमान है मा के रोने से बच्चों की मुस्तान है मा के खाने में बच्चों का कल्यान है मा के हसने से बच्चों का सम्मान है अंतिम बाह देखें तो अमर कुफा में अरे अमर कहानी तो अमर कुफा में अरे अमर कहानी अमर कुफा में अमर कुफा में अरे अमर कहानी हो कहते शिवो अत्रपो रारी है अमर कथा सुना रहे हैं अमर कथा सुना रहे हैं लेकिन अमर कथा सुन पाई ना बाता हो अमर कथा सुन आई ना भाधा अर्तो ता भरे हुँई लगारी हुब दो ता कहे भू अर्तूत। ता कहे भू बाधा तो हमर कथा सुनी ही नहीं भाधा और सो गई करके लेकिन दोधे का बच्चा हों पारी भर भरा है और आमर हो गया COSO ही और ने उड़ाखीा पुफा में सोई है कांOT कि ए राखी अर्थ कुफा में सोई हॉत हुरी ह Different सबुए राखी अर्थ कुफा में सोई हुरी आ ह Kaiser वो कट्रावाली वो कट्रावाली है तीन फिंडी वाली और पहरे पे हनुमान है तो मा के सोने में जगती उसकी संता है हनुमान दिमाराट पहरा दे रहे हैं उनकी संतान पहरा दे रही है और मा सो रही है तो में बहरे पे हनुमान के सोने में जगती उसकी संता है क्या के सुदे में यकिया नर्वे करता है क्या के सुदे है तीन आए आँ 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 हो उसकाराओ कर दो दो